नमस्कार साथियों, नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप कर्मचारी हैं, सरकारी या शिक्षक हैं तो यह खबर आपके लिए है। आप किसी भी प्रदेश के कर्मचारी हैं या केंद्र सरकार के हैं। दोस्तों 50 परसेंट DA के बाद कितना लाभ आपको मिलेगा? 50 परसेंट DA मूल वेतन में मर्ज हो जाएगा तो आपकी नई मूल वेतन यानी कि बेसिक सैलरी कितनी बनेगी, हम इस पर चर्चा करने वाले हैं। कितना आपका जो है बेसिक सैलरी हो जाएगी, कितना DA जो है मर्ज होगा, तो आप सभी देखें और इस पर अपने विचार लिखें। तो आइए देख लेते हैं, लेट्स गो. तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये बेसिक सैलरी है इधर और 50 परसेंट DA ये, और उसके बाद बेसिक सैलरी कितनी हुई आप देख सकते हैं। यदि आपकी अभी वर्तमान में बेसिक सैलरी ग्यारह हज़ार है तो उस पर DA आपको पचपन सौ मिल रहा है। तो ये जब 50 परसेंट डी हो जाएगा तो ये मर्ज होने के बाद आपकी बेसिक सैलरी नई वाली हो जाएगी सोलह हज़ार पाँच सौ। उसी प्रकार से यदि आपकी बारह हज़ार दो सौ रुपये बेसिक सैलरी है, पचास परसेंट डी इकसठ सौ इसमें ऐड होने के बाद आपकी अट्ठारह हज़ार तीन सौ बेसिक सैलरी हो जाएगी। इस प्रकार से आप क्रम में आप देख सकते हैं अभी आपको वर्तमान में कितनी बेसिक सैलरी मिल रही है, उसमें 50 परसेंट DA जो मर्ज होने के बाद आपकी नई बेसिक सैलरी आ जाएगी। तो दोस्तों इस प्रकार का फॉर्मूला जो एक्रो फॉर्मूला है वो अपनाया जाएगा 50 परसेंट डी होने के बाद। तो आप अपनी बेसिक सैलरी जोड़ सकते हैं। बेसिक सैलरी कितनी है, जैसे आपकी जो भी बेसिक सैलरी है यहाँ पर बात करें बत्तीस हज़ार नौ सौ है और DA सोलह हज़ार चार सौ पचास है, तो इन दोनों को ऐड करने के बाद उनचास हज़ार तीन सौ पचास बेसिक सैलरी होगी नई। उसके बाद DA ज़ीरो हो जाएगा, फिर नई सिरे से गणना होगी जब भी DA दो या तीन चार परसेंट बढ़ेगा, फिर आपका इसी बेसिक सैलरी पर जो है DA मिलेगा। तो इस प्रकार से काफ़ी बड़ा अपडेट है। तो दोस्तों आप इस पर अपने विचार लिखें और आपकी सैलरी जो है आप जोड़ सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।